Hi everyone, welcome to Current Crunch, I hope you all are doing well, तो start करते हैं आज का topic, modulator से, ठीक है तो first two lectures हमारे होगे, radio propagation का मैंने आपको, telecommunication का मैंने आपको introduction भी दे दिया, उसके बाद हमने modulation भी पढ़ लिया, अब modulators हमें discuss करने हैं, AM modulator and FM modulator उनके types, तो हो सारा हम इस वीडियो में देखेंगे, आपको मीरी आवाज से लग रहा होगा, मेरी तब है ठीक नहीं है, that's why दो दिन आपके पिछले जो हैं, उनमें वीडियो नहीं मिले, पर मैं कोशिश करूँगे कि आपका जो syllabus है, वो time पे cover हो जाएं, तो modulator basically होता क्या है, हमने पहले modulation पढ़ा, modulation में हम क्या करते हैं, हमारे पास एक carrier signal होती है, जो carry करेगी, हमारे जो message है, उसको दूर तक पहुंचाने में, तो वो message क्या हो सकती है, उसको हम information signal बोलते हैं, वो कोई audio जैसे voice, हमने आपको FM के example दी थी, कोई song, ठीक है, information signal, उसको हम modulating signal भी बोलते हैं, carrier signal क्या करता है, खुद को change करता है, as upper the information signal, और वो चीज वो दूर तक पहुंचाता है, carry करता है, उसके बाद जब हम receiver end पे पहुंचते हैं, तो demodulation होती है, जहां से हम information को retrieve करते हैं, information को निकालते हैं, हमारे carrier signal से अलग करते हैं, तो यह सारा जो process है, यह किस में होता है, यह कैसे होता है, उसको हम बोलते है modulators, हमारे जो modulators हैं, वो waves generate करते हैं, अगर हम AM modulator पढ़ेंगे, वो AM wave generate करेगा, अगर FM modulator पढ़ेंगे, वो FM waves generate होंगी, ठीक है, start करने से पहले, मेरी app आप डाउनलोड कर सकते हैं, अगर आप मेरा कोई भी course purchase करना चाहते हैं, currently में नाइपते सिल्दार, साब इंस्पेक्टर, junior assistant, JKS, prelims test series, JKS, mains, यह सारे जो course हैं, वो करवा रही हूँ, उनकी detail के लिए आप मेरी app जो है, वो download कर सकते हैं, जिसकी link आपको नीचे description box में मिल जाएगी, अगर आपको constable test series लेनी है, वो भी आप वहाँ से purchase कर सकते हैं, अभी आपका दिवाली offer चल रहा है, तो आपको काफी discount मिलेगा मेरे सारे courses पे, मैंने एक book भी लिखी है, JK SSB की, जिसमें जमोईन कश्मीर की geography, जमोईन कश्मीर का GK का सारा part है, अगर आप उस book को order करना चाहते हैं, तो आप मुझे, आपको whatsapp करना होगा इस number पर, 700667725 पर आप whatsapp कर सकते हैं, अपना जो book को order है, वो place कर सकते हैं, ठीक है, तो हम start करते हैं modulator से, modulator मैंने आपको कहा, यह क्या होता है, basically जो एक काम करता है, जो am wave generate करवाएगा, उसको हम am modulator बोलेंगे, और जो fm wave generate करवाएगा, उसको हम fm modulator बोलेंगे, अब देखो, अगर मैं आपको यह modulators, बिल्कुल deeply बहुत यह पढ़ाओ, एक तो उसमें time भी लगेगा, इन secondly आप gate की preparation नहीं कर रहे हैं, वो भी दिमाग में रखना होता है, तो इस वज़ा से जितना मेरे हिसाब से जरूरी होगा, आपके लिए information हो, सारी आपको इन notes में मिल जाएगी, ठीक है, और इन notes को download करने के लिए, आपको telegram group join करना होगा, जिसकी link अगेँ आपको नीचे description box में मिल जाएगी, तो modulator क्या होता है, modulator जो है, it is an electronic circuit, जो क्या करता है, superimpose करता है, low frequency information signal को, into high frequency carrier signal, for the purpose of wireless transmission, इस process को हम modulation बोलते हैं, जो हमने last video में पढ़ा, and modulation जो device perform करता है, उसको हम modulator बोलते हैं, simple है, अब कुछ comments में ने पढ़े, बच्चों के बच्चे इसमें confused हो रहे थे, modulating and modulated wave, देखो आपके जो information wave है, वो low frequency होती है, and उसको हम modulating wave भी कहते हैं, modulating, T-I-N-G, and जो आपको output में मिलती है, final wave जो आपके पास आती है, उसको हम modulated बोलते हैं, जो AM modulated wave हो सकती है, या FM modulated wave, लेकिन आपके जो information signal है, उसको baseband signal भी बोलते हैं, या उसको modulating signal, modulating wave भी बोल सकते हैं, अब जो modulating signal है, आपके information signal या analog भी हो सकती है, या digital भी हो सकती है, फिलाल आपके one unit में सरफ analog है, and unit two में, unit third में I guess, जिसमें हमें ये सारे topics फिर से पढ़ने हैं, उसमें क्या है आपका digital ये communication वो भी है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, unit first के साथ ही हम unit third जो हो स्टार्ट करेंगे, क्योंकि unit third के जो आदे topics हैं, वो हमारे first unit में ही cover हो जाएंगे, ठीक है, तो AM modulator कौन से हुए AM modulator, जो क्या करेंगे, जो generate करेंगे AM way, generates AM way, अब जो AM modulators है, उसको हम दो types में divide करते हैं, एक है आपका low level AM modulator, और एक है आपका high level AM modulator, अब low level में आप याद रखोगे, जो आपकी modulating signal होती है, that means जो आपका gana है, voice है, या information signal जो है, वो low power की होती है, आपकी जो carrier signal है, जो आप खुद generate कर रहे हो, एक carrier signal steady, stable amplitude and frequency के साथ, जिसको आप बाद में as per the information signal vary करोगे, जैसा कि हमने first lecture में पढ़ा, वो भी low power होता है, जो आपकी AM signal generate हो जाती है, वो भी low power होती है, फिर आप इसको boost करते हैं, एक power amplifier से, आप बाद में antenna से उसको broadcast कर देते हैं, ठीक है, अब ये चीज़े मैं आपको दुबारा से नहीं बोल रही ही, सारी ये सारी, क्योंकि ये मैंने पुराने lectures में explain कर लिया है, ठीक है, जो high level है, उसमें इसका उल्टा होगा, high power modulating signal होगी, that means आपकी जो information signal है, वो भी high power है, फिर आप एक high power carrier wave भी generate कर रहे हो, और जो finally आपकी signal आएगी, वो भी high power होगी, ठीक है, इसमें आप diagram देखलो, ये जो चीज़ बने आप लिखे, wide band power amplifier और narrow band power amplifier, फिर वो आपको आगे diagram में clear हो जाएगा, अब देखो low level हम देखते हैं, amplitude modulator, ये आपका एक low level amplitude modulator है, यहाँ से base band signal गई, इसको हम information signal भी बोलते हैं, और यहाँ से आपका RF carrier oscillator है, जो क्या कर रहे हैं, आपके carrier wave generate कर रहे है, carrier wave generate, तो low power carrier wave generate होगी, इनकी यहाँ पर modulation हो जाएगी, जिसमें क्या होगा, super imposition, super imposition क्या होता है, हम जिसमें आपको पहले भी कहा, हम यागे कोई समान deliver करवाना होगा, हम उठा के उस समान को scooty पर रखेंगे, वो जो scooty है, उसके उपर हम super impose करवा रहे हैं, उसके उपर हम हमारी information signal रखते हैं, that is super imposition, फिर वो एक wide band power amplifier के पास जाएगा, उस signal को amplify करेगा, और वो antenna से telecast हो जाएगी, फिर high level amplifier में, high level modulator में क्या होता है, जो आपकी base band signal है, पहले हम उसको एक amplifier से निकालेंगे, that means हम उसको क्या बनाते हैं, हमने पहले उसको amplifier से निकाला, carrier signal को भी हम एक power amplifier से निकालते हैं, amplifier क्या करते हैं, amplify करते हैं signal को, तो जो wide band है, हमने यहाँ पर wide band क्यों यूज किया, that means बड़ी bandwidth वाला, और यहाँ पर narrow bandwidth वाला यूज किया, ठीक है, क्योंकि हमें पता है, जो carrier signal है, उसकी एक steady, एक stable frequency और amplitude होता है, लेकिन हमारे जो voice signal है, उसकी frequency ज़ादा भी हो सकती है, यह हमें नहीं, मतलब यह हमारे message signal पर depend करेगा, carrier वाली तो हमारे हाथ में generate करवाना, लेकिन वो हमारे message signal पर depend करता है, कि उसका bandwidth है, वो ज़ादा भी हो सकता है, इसलिए हम use करते हैं, उसकी जो frequency है वो ज़ादा भी हो सकती है, इसलिए हम use करते हैं, एक higher bandwidth power amplifier, जिसमें हमें जगा ज़ादा मिलेगी, उस signal को amplify करने के लिए, इसको फिर हमें, क्योंकि हमारे पास दोनुं high level की आ गई, तो हम high level AM modulator से निकाल के, इसको क्या करेंगे, इसको इसकी modulation सारी हो जाएगी, उसके बाद antenna से उसको again telecast करवाएंगे, तो ये एक basic procedure है, modulators के काम करने का, ठीक है, तो exam में आपको कैसे आ सकता है, low level example and high level example है हमारे पास, ठीक है, तो exam में आपको नाम लिखा आ सकता है, कि जैसे low level की examples है, square law modulator, या switching modulator, ठीक है, and high level example है आपकी collector modulator, तो आपको लिखा हो सकता है, collector modulator एक high level modulator है, या low level modulator है, ठीक है, इस type का question आ सकता है, या आपको जैसे low level में पूछा जा सकता है, क्या आपका AM signal low power का होता है, ये सारे चीज़े भी करके आपको पूछा जा सकता है, and ये जो narrow band, मैं आपको wide band power amplifier, और carrier signal के लिए narrow band power amplifier, ये दो चीज़े बताई, ये भी आपको MCQs में पूछा जा सकता है, low level amplifier में हमारा आगया, square law diode modulator, ठीक है, square law diode modulator, इसमें हम diode यूज़ करते हैं, non-linear, non-linear क्या होता है, वो भी मैं आपको बताऊंगी, diode क्या होता है, वो भी मैं आपको बताऊंगी, diode को हम ऐसे represent करते हैं, electronics में, diode जो है, ये basically होता क्या है, ये एक electronic component है, जो that lets the current flow, in one direction only, in one direction only, ठीक है, current सिर्फ ऐसे flow करेगी इसमें, और इसके एक अच्छी property होती है, कि इसका एक threshold होता है, that means, इसको एक particular voltage ही चाहिए on होने के लिए, उसे कम में on नहीं होगा, उसे कम में on नहीं होगा, और अपने साथ current जो है, वो pass करने नहीं देगा, तो हम इसको कभी as switch भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, तो diode होगे, आपका electronic component, electronic component that lets the current flow in one direction only, इसमें जो message signal है, power signal है, दोनों low power के होते हैं, obviously क्योंकि यह आपका low level modulator है, diode हम यूज़ करते हैं non-linear, अब देखो non-linear क्या होता है, मैंने आपको दोनों यहाँ पर बता है, linear भी non-linear भी हो सकता है, आपको exam में आजाए, कि हम diode कौन सा वाला जो है, वो कौन सी property of the diode यूज़ करते हैं, square law modulator के लिए, तो square law के लिए हमारा non-linear चलता है, linear क्या होता है, linear में जो input है, वो directly proportional होता है to the output, इसका मतलब अगर जो हम input voltage दे रहे हैं, उसको हम two times बढ़ाएंगे, तो जो output current है हमारी, वो भी two times बढ़ेगी, इसको हम linear बोलते हैं, non-linear क्या होता है, इसमें input-output relationship जो है, वो same नहीं होता है, that means अगर हम input power, जो है input voltage को double करेंगे, जो output है हमारा, वो four times भी बढ़ सकता है, three times भी बढ़ सकता है, eight times भी बढ़ सकता है, that means वो ज़्यादा multiply हो जाएगा, fine, and वो ही हमें काम आएगा, क्योंकि हमें amplify करना है, मैंने आपको amplify क्या example बताई थी last time, imagine करो क्या balloon को inflate कर रहे हो, फूख बर रहे हो balloon में, तो balloon उपर की तरफ भड़ा होता जाएगा न, तो वो amplify हो रहा है balloon, वो ही signal को हमें amplify करवाना है, तो अगर हम twice input दे रहे हैं, और हमारा जो output है, that means हमारी जो generate हो रही है signal, वो two times, four times, eight times जादा हो रही है, तो वो ही behavior जो है हमें यहाँ पर, जरूरत आएगा एक AM modulated wave generate करने के लिए, वो ही यहाँ पर लिखा है, अगर if we double the input and the output height goes into four, into three, that means four times, three times जो है increase हो सकता है, this non-linear behavior is what lets it combine signal in the special ways, ठीक है, example multiplying them, which is useful in creating the AM signals, तो हमें amplitude को बढ़ाना होता है, उसके लिए हमें यह property use होती है, तो यह समझ गया, square law diode जो है क्या करता है, diode use करेगा, non-linear property, यह दो चीज़ें आप याद रखोगे, and यह क्या है, एक low level modulator है, low level मैं आपको बता है, जिसमें आपका जो हमारी information signal भी low level की होती है, तो हमें carrier भी हमें वहाँ पे low level ही जुरत परता है, तो low level modulator से हम उनकी superimposition करवाते हैं, अब देखो, square law जो है, इसकी formula थोटी ज़ादा important है, तो इस वाले modulator में मैंने formula भी include की हुई है, this is your amplitude modulated wave, finally, उसकी formula है, Vc, voltage of आपके जो carrier signal है, वो, sine, 2π, fc, frequency of carrier wave, T, plus, Vm, modulated wave की voltage, sine 2π fm, T, multiply by sine 2π fct, ठीक है, एक बारी मैं erase कर लेती हूँ, यह formula आप देख लो, यह है, इसमें यह वाला जो पहला है, यह क्या करता है, यह represent कर रहा है carrier signal को, और यह जो यह वाली चीज है, यह represent करती है, किसको आपकी modulating signal को, ठीक है, and sine 2π fct, क्या है अगयन आपका carrier signal, यह हम क्या करवा रहे हैं, हम एक amplitude modulated wave, जो है, वो generate करवा रहे हैं, amplitude modulated signal, अब देखो, वो signal कैसे generate हो रही है, यहाँ पर दो चीजे हो रही है, वो दो चीजे क्या है, मैं आपको बताती हूँ, एक है आपका addition, ठीक है, कहीं पर आपका addition हो रहा है, and कहीं पर multiplication हो रहा है, multiplication, तो basically wave कैसे generate हो रही है, हम carrier wave को, अपके information wave को, carrier wave के साथ multiply कर रहे हैं, एक multiplier यूज कर रहे हैं, multiplier, जो क्या multiply कर रहा है, आपके carrier wave को, into information wave, information signal, ठीक है, इन दोनों का multiplication हो रहा है, फिर जो answer आएगा हमारे पास, उसको हम, उस term को हम add कर रहे हैं, again carrier wave से, carrier wave से, ठीक है, यहाँ पर देखो, यह आपका carrier signal है, और यह आपका, यह है modulating signal, जिसको information signal भी बोलते हैं, then again यह carrier signal है, तो basically क्या किया गया है, यहाँ पर, यह जो पहले carrier signal है, और modulating signal है, इनको multiply किया है, फिर इनका जो result आया है, उसको again हमने carrier signal के साथ, add किया है, अब आप बोलोगे यह क्यूं, पहले हमने multiply किया, ठीक है, यह समझ गए multiply क्यों, यह हम basically क्या कर रहे है, multiplication में, आपको क्यों यह वाला part explain कर रही हूँ, ताकि आपको वो super imposition समझ में आ जाए, कि मैंने आपको कहा, अभी तो मैं आपको से verbally कह रही हूँ न, carrier wave को, हम super impose करवाते हैं, modulating signal से, अब मैं आपको practically दिखा रही हूँ, यहाँ पर वो कैसे हो रहा है, तो पहले multiplication हो रही है, दोनों जुड रही हैं आपस में waves, उसके बाद addition हो रहा है, किस के साथ, carrier wave के साथ, यह क्यों होगा, जब finally हमारी जो modulated wave है, वो demodulation तक पहुँचेगी, और हमें जरूरत पड़ेगी, सिर्फ information signal को निकालने की, तो यह जो हमने addition किया है, carrier wave का, इससे हमारे पास, एक stable reference मौझूद होगा, जो हमें बताएगा, कि carrier wave कोन है, और आपका जो information wave है, वो कौन है, वो कैसे होगा, वो मैं आपको पताती हूँ, पहले मैं यह erase कर देती हूँ, झालने की, झालने की, कि रेस हो गया है अब हम वापस आते हैं तो बेसिकली यहां पर क्या हुआ पहले आपकी क्यारियर वेव प्लस इन्फरमेशन सिगनल जो है वो मल्टिप्लाइ होगी उसको एक मल्टिप्लाइर से निकाला मल्टिप्लाइ होगी उसके बाद अब जो इनका रिजल्ट आया ना उसको हमने प्लस फिर से कैरियर वेव एड़ की कैरियर वेव जब हम फाइनली डी मॉडलेशन की तरफ जाएंगे और हमें रिसीव करनी होगी सिर्फ इन्फरमेशन तो यहां पर कुछ वैरियर वेव होगी ना तो हमें पता होना चाहिए उन वैरियर कोन है और हमारा इन्फरमेशन कोन है क्योंकि basically हमारा काम किसे है information wave से हमें कैरियर को अलग करना है सिर्फ हमें information चाहिए तो जो यहां पर कैरियर वेव है यह एक आपको बताएगा कि कैरियर वेव के dimensions कैसे हैं कैरियर वेव कौन सी वाली है ताकि आप आराम से उसको निकाल पाओ और सिर्फ अपनी information वहां से retrieve कर तो यह mathematical एक प्रोसीजर होता है इसमें कैरियर वेव को भी add करना ताकि हमारी फाइनली information वेव यहां से वह retrieve हो जाए अभी इतना सारा explain करना आपके लिए जाधा relevant नहीं है पर मैंने यह क्यों किया क्योंकि exam में अगर multiplier adder ऐसा कुछ लिखा हो तो आपको पता चले ही multiplier adder हमने कहां पर पढ़ा था और इनका क्या function है ठीक है आगे चलते हैं next है हमारा collector modulator collector modulator में क्या चीज़े आपको याद रखनी है पहले तो high level का है high level modulator and secondly यह use करता है classy amplifier जो इस signal को amplify करता है काफी efficient amplifier है जो एक transistor को use करता है amplify करने के लिए signal को ठीक है तो classy amplifier नाम आप याद रखोगे type of amplifier ही है अब next line देख लो this method works by varying the supply voltage in sync with the audio signal that is nothing but your modulating signal तो यह देख लो इसका मतलब क्या हुआ this method works by varying the supply voltage VCC अब supply voltage VCC क्या होता है वो voltage जो हम देते हैं to power a circuit that means circuit को चलाने के लिए जो हम power दे रहे हैं ना energy source circuit का यह energy source उस device को चलाने का that is your power supply voltage VCC उसको हम vary करवाते हैं in synchronization with the audio signal अब इसका क्या मतलब हुआ जब हम vary करवा रहे हैं supply voltage को that means जो voltage हमारे device की है वो constant नहीं है उसको हम जादा और कम कर रहे हैं and depending on कि हम voltage जादा कर रहे हैं कि कम कर रहे हैं आपको जादा कर रहे हैं अब इस जादा और कम करना किसके हिसाब से हो रहा है यह आपके audio signal के हिसाब से हो रहा है For example, कोई song है, imagine करो, ठीक है, कोई गाना आप सुन रहे हो, वो गाने के बीच में loud notes आते हैं, तो जब आपका audio signal loud note बजा रहा है, that means जब गाना जादा उंचा volume का हो गया है, जो supply voltage है उसको भी increase कर रहे हैं, जब low notes आ रहे हैं signal में, sound, जो है song की, वो काफी धीमी आवाज का हो गया है, तो उस time पे supply voltage को कम कर रहे हैं, ठीक है, तो इसका क्या मतलब हुआ, हम supply voltage को vary करवाते हैं, उसको synchronize करवाने के लिए audio signal के साथ, ठीक, अब हमने इसमें class C amplifier क्यों लिया है, क्योंकि efficient है, powerful output देता है, and ये suitable होता है, high frequency carrier signals के लिए, ठीक, तो यहाँ पे आपका खतम होता है, AM generation, इसके हमने दो पड़े, low level modulator, high level modulators पड़े, उसमें square law मैंने explain किया, switching दूसरी example है, and आपका collector modulator है, ठीक है, next is your FM generation, which shows कि हम FM wave कैसे generate करते हैं, इसके again हमें दो methods पड़ने, one is direct method, and the another one is indirect method, direct को हम parameter variation method भी कहते हैं, indirect को हम armstrong method भी कहते हैं, ठीक है, तो basically होता कि हमारे पास एक modulating wave, उसकी frequency ऐसी होती है, and a carrier wave हम generate करवाते हैं, उसकी frequency and amplitude steady होता है, इन दों को superimpose करवाके, that means हम इसमें क्या vary करते हैं, इसकी frequency, तो जैसी हमारी modulating wave की frequency होगी, वैसी frequency हमारी FM modulated wave की भी होती है, modulated wave, ठीक है, यह हमने first lecture में discuss किया है, तो अब यह कैसे function करती है, एक हम voltage controlled oscillator लेते हैं, जो क्या करता है, generate करता है carrier signal को, किसी एक set frequency पे, इसका एक feature है, इसकी frequency change होती है, as per the voltage, जैसी voltage होगी, वैसी frequency change होगी, जो हमने अभी भी discuss किया, तो when we apply a different voltage, it adjusts the frequency of the signal, it's generating, तो frequency accordingly उसकी change होती रहेगी, अब है, adding the modulating method, what we want to transmit, जो भी हमारी voice या music signal है, when this signal is applied to VCO, तो VCO react करता है, यहाँ पे आजाओ वापस, मैंने का, इसका feature क्या है, यह according to the input, अपनी frequency change करता है, तो जब हम यह हमारा जो audio signal है, वो VCO को देते हैं, as per the frequency, VCO react करता है, accordingly अपनी frequency change करके, to match the ups and downs of the modulating signal, that means, जो modulating signal की frequency होगी, उसी according, VCO क्या करेगा, frequency match करवाएगा carrier signal की, ठीक, जो wave finally हमारे पास आएगी, वो हमारी FM wave है, यह रहते है, suitable narrow band FM के लिए, doesn't handle large frequency deviations, frequency deviations, that means, हमारी carrier wave की frequency थी, and finally, जब हमने उसको input voltage दी, कितनी हमारी frequency change होई, that is your frequency deviation, तो large change, अगर हमें चाहिए, उसके लिए use नहीं आता है, इसको हम small, जो है, narrow band frequency modulation के लिए use करते हैं, doesn't handle large frequency deviations with, doesn't handle large frequency deviations well, which is required for high fidelity audio in wide band FM, that means, जो large frequency deviations है, वो हमें चाहिए होती है, किनके लिए, high quality audio के लिए, तो high quality audio, जिसके लिए, HD quality होगी, उसके लिए ये use नहीं होता है, ये small communications के लिए use होता है, ठीके, तो ये हो गया आपका indirect method, उसके बाद हमा, direct method, sorry, उसके बाद हो गया आपका indirect method, जिसको हम armstrong method भी कहते हैं, ये provide करते हैं, high stability accuracy, making it ideal for the high quality FM broadcasting, जो यहाँ पर यह नहीं होता है, वो यहाँ पर होता है, तो ये जो example है कि कौन सा high quality FM के लिए use होता है, और कौन सा नहीं, ये भी आपको पता होना चाहिए, ये करके भी MCQs जो है, वो बनाएं जा सकते हैं, अब इसकी working देख लो, ये start होता है, इसमें क्या different है, ये start होता है with the phase modulation, तो इसमें पहले phase modulation होती है, हमने दो modes of communication पड़े थे, analog and digital, मैंने आपको बताया था lecture के start में, digital, ठीक है, तो जो analog है, ये दो types का होता है, हमारा, जो हमने amplitude modulation पड़ी and frequency modulation पड़ी थी, ठीक है, जो digital है, उसमें हमारा आता है, और एक type cup modulation, phase modulation, ये हमें detail में भी पढ़ना है, वो मैं next lecture पढ़ूँगी, बताऊंगी आपको, मतलब उस lecture में जिसमें हम digital communication discuss करेंगे, जैसे हमने frequency में frequency vary करवाई थी, इसमें phase vary होता है, for example, ऐसे normal wave है, carrier wave, तो phase कैसे vary होगा, ये ऐसे है, फिर उपर की तरफ नहीं जाएगा, इसका phase जो है, वो 180 degree shift कर सकता है, फिर नीचे की तरफ नहीं आएगा, ये उपर ही shift हो जाएगा, तो इस तरीगे की wave जह हो generate हो सकती है, तो उसको हम phase modulation बोलते हैं, A phase modulation is used to adjust the phase of the carrier signal based on the audio modulating signal, तो जिसमें amplitude में हम amplitude को adjust करते हैं, frequency में frequency को adjust करते हैं, इसमें phase को adjust करते हैं, अब ये हम use कर रहे हैं हमारे indirect method में, तो जब phase of the carrier changes, जब phase change हो जाएगा, तो आप देख रहे हो ना, कुछ आपकी frequency में भी variations आएंगी, frequency variations, हमें क्या करना है, इसको carefully देखना है कि क्या क्या variations आ रही हैं, और उनको carefully control करके हम क्या करते हैं, इसमें हम convert करवाते हैं हमारे phase modulated wave को into हमारी जो FM wave है, उसमें, frequency modulated, खीक है, तो exam में इसमें question आ सकता है, indirect method किसका, armstrong method जो है, वो कौन सी type का modulation है, उसमें आप लिखोगे, frequency modulation and phase modulation किसमें हम use करते हैं, पहले direct method में, indirect method में तो use करते हैं, वो indirect method में, तो ऐसे करके, इसके MCQs बन सकते हैं, अब देख लो, हमारे कुछ topics रहते हैं, first unit के, वो में next lecture में cover करूँगी, उसके बाद हम, हमारा जो unit third है, मैं एक बार यह आपको syllabus ही दिखाती हूँ, यह आपका syllabus है, तो यह सारी चीज़ें हमारी हो गई, modulation वगएरा, modulation index, modulator, FM modulator, हमारा इसमें रहते है, demodulation, bandwidth, मैंने आपको बताया होता क्या है, थोड़ी और चीज़ें कुछ देखेंगे, applications वगएरा, इसमें आपको ज़्यादा कुछ conceptual नहीं होगा, इसमें मैं आपको notes पे लिखके दे दूँगी, फिर आपका आगे heterodyne, radio receiver, FM receiver, यह दो topics हमारे रहते हैं, फिर हमारा है radio wave propagation का, अब आप unit 3rd में आ जाओ, यह देख लो, again modulation, demodulation के topics हैं, तो यह वाले topics जो हैं, यहाँ पे majorly हमने किये हुए हैं, modulation types, demodulation हम कर लेंगे, introduction to AM, FM, PM, जो phase modulation, बस यह ही यहाँ पे करना है, SSB, SC, DSB, SC, दोनों हमने किये हैं, suppressed side band, ठीक है, यह वाला हो गया, फिर block diagramming की कैसे हैं, वो मैं आपको बताऊंगी, simple सा है, फिर FM generation detection and AM, FM and PM comparisons, तो यह भी काफी simple है, एक extra lecture लगेगा, और आपका यह वाला portion भी complete हो जाएगा, तो फिर उसके बाद हमारा antenna start होगा, ठीक है, तो antenna हमें यहाँ से बढ़ना है, second unit में भी, तो थोड़ा बहुत आपके syllabus में overlap भी है, unit 1 की चीज़ें फिर repeat हुई है, unit 2 में भी, unit 3 में भी,